हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज जो है इस जंगल को जो है ट्रिमिंग करने वाले हैं हम सब। तो ट्रिमिंग करेंगे और प्लस कुछ नए प्लांट लाए हैं तो उसको रीसेट करेंगे, क्योंकि इसमें मैं अब Guppy रखने वाला हूँ। और Guppy रखा भी था पर इतना ज़्यादा स्नेल इसमें हो गया है, वो मेरी Guppy फिशेस को बहुत ज़्यादा हार्म की, इसलिए मैं इसमें दो लोच फिशेस भी ऐड किया हूँ जो कि हो गई इसी के अंदर। और आज मैं फाइनली कुछ Guppy भी लेकर आया हूँ, देख सकते हैं आप सब। इतनी ज़्यादा स्नेल इसमें है कि मैं बता नहीं सकता हूँ। देखिए इस प्लास्टिक में भी देखिए कितना ज़्यादा चिपक गई है। तो इस स्नेल से पार पाना बहुत ही मुश्किल है। तो इसको जो है मैं ट्रिम करूँगा और इस प्लांट को रिस्टोर करूँगा, क्योंकि अभी तीन फीट का जो टैंक है हमारा उसमें भी जाइंट गुरामी है, उसमें मैं आ, ये सारे प्लांट को यूज़ करने वाला हूँ। कुछ प्लांट मैं लेकर आया हूँ, इसमें भी मैं रीसेटअप करूँगा। कुछ मेरे पास स्टोन बचे हुए हैं उसका भी रीसेटअप करेंगे इसमें। कुछ आ, और ब्लैक कलर के स्टोन पड़े हुए हैं, तो देखते हैं कि ओवरऑल व्यू कैसा होता है। तो मैं करके आपको फिर लास्ट में आपको दिखाऊंगा। प्लस एक और इन्फॉर्मेशन है कि मैं इस टैंक के लिए एक हैंग ऑन बैक फिल्टर मैं लेकर आया हूँ आज, थाउजेंड रुपीज़ की है और ये अच्छा काम करेगी आई होप. देखते हैं हम सब। तो ये इस प्रकार से चलती है। अब ये वाटर फिलअप होगा इसमें यहाँ से यहाँ तक और फाइनली गिरेगा, ठीक है। ये वाटर फिलअप हो गया और फाइनली ये फ्लो शांत रहेगा। और Guppy फिशेस के लिए ऐसी ही फ़िल्टर इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि इसमें Guppy फिशेस को ज़्यादा फ्लो वाली फ़िल्टर की आवश्यकता नहीं होती है। फ्लो वाले फ़िल्टर में Guppy फिशेस पावर फिल्टर के अंदर ही चली जाती है, जिससे उसकी डेथ हो जाती है। तो चलिए इसका पहले ट्रिमिंग करते हैं। सारे प्लांट को मैं बाहर करता हूँ ट्रिमिंग करके, क्योंकि इसमें लंबा प्रोसेस लगेगा तो क्यों आपको उतना ज़्यादा आपका टाइम मैं लूँ। तो ट्रिमिंग करने के बाद फाइनली जब मैं एक अभी आप देख लें कैसा लग रहा है, उसके बाद जब मैं डेकोरेट करूँगा फिर आपको दिखाऊंगा और तब Guppy फिशेस को ऐड करेंगे आप सबके सामने, ठीक है। चलिए इसके ट्रिमिंग करने के बाद हम सब मिलते हैं। तो फाइनली ट्रिमिंग का काम पूरा हो चुका है। मैं बहुत सारे इसमें जितने भी प्लांट्स थे उसको कट करके यहाँ पे स्टोर कर लिया हूँ। और आज जो मैं न्यू न्यू प्लांट लेकर आया हूँ उसको अब मैं इसमें ऐड करूँगा। उधर वो मनी प्लांट है वो सबको मैं अभी और रिमूव करूँगा और ये सब जितना भी है, और कुछ स्टोन भी इसमें अभी ऐड करने वाले हैं और Guppy फिशेस तब ऐड करेंगे। एक पहले की Guppy बची हुई है, बस इसमें स्नेल इतना ज़्यादा है कि क्या बताऊँ, मतलब देख ही सकते हैं, यहाँ पे है, यहाँ पे है, और बहुत छोटे छोटे इसके बच्चे हैं जिसको मैं आ, किल करवाने के लिए दो लोच फिश को ऐड किया था, जो कि पीछे छुपी होगी किसी साइड। एक तो उस कोने में है, देख सकते हैं, और एक और होगी किसी साइड। तो चलिए जल्दी से अब इसको ट्रिमिंग का काम पूरा हो चुका है। अब इसमें मैं प्लांट ऐड करता हूँ और फिर वाटर फिलअप करूँगा और डेकोरेट करता हूँ, फिर मैं आपको पूरा व्यू दिखाता हूँ। फिर करेंगे हम सब इसमें Guppy ऐड, जिसमें पाँच fancy Guppy है और दस लोकल female Guppy है, ठीक है।
तो बहुत ज़्यादा प्लांट का ट्रिमिंग करने के बाद न्यू प्लांट को मैं ऐड कर दिया हूँ। अब आप सब प्लांट का नाम बताएंगे खुद, मुझे मुझे खुद नहीं पता है, बस मैं प्लांट लेकर आ गया और देखेंगे नॉर्मल से मिट्टी में उगा के कैसा लग रहा है। तो एक ये वाला प्लांट है, अब ये प्लांट का नाम आप सब बताएं ज़रूर, ठीक है। Guppy में तो मैं बता दूंगा। एक ये वाला मैं प्लांट ऐड किया हूँ इसमें, इसके अलावा ये बीच में जो देख रहे हैं ये किया हूँ। अभी इस भी प्लांट का नाम बताएंगे। पीछे कुछ है, दिख रहा है कि नहीं आपको, वो जो पीछे प्लांट है उसको मैं ऐड किया हूँ। बाकी मैं जो मेरा पुराना प्लांट था उसी को मैं ट्रिमिंग किया हूँ और बहुत ज़्यादा प्लांट यहाँ पे निकल के आए हैं। तो ये है पूरा Guppy का टैंक जिसमें मैं बहुत सारे स्टोन भी ऐड किया हूँ। यही वाला फिशेस को मैं काम दिया हूँ कि जा कर के जितने भी स्नेल इसमें पड़े हुए हैं, बहुत ज़्यादा स्नेल है, मतलब आप देख सकते हैं कि शीशे पे चिपक गए हैं। तो ये स्नेल ही स्नेल है, इसको मारने का काम वो करती है। लोच एक पेयर में लेकर आया था। Guppy की बात करें तो दस फीमेल नॉर्मल Guppy है, इधर दिख रहा होगा आप सबको, ये सब नॉर्मल Guppy है। अब बाकी पांच मेल fancy Guppy मैं लेकर आया हूँ और इसमें सिर्फ guppy फिशेज रहेगी प्लांटेड एक्वेरियम में। Guppy उतनी प्लांट खाती भी नहीं है। तो ये प्लांटेड एक्वेरियम आपको कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। अच्छी लग रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर देंगे। और इसमें एक फ़िल्टर है हैंग ऑन बैक फ़िल्टर, ठीक है, आज मैं ये लेकर आया था। इसकी कॉस्ट अगर बात करें हैंग ऑन बैक फ़िल्टर की तो इसकी कॉस्ट है थाउजेंड रुपीज़। और बाकी स्पॉन्ज फ़िल्टर चलता ही है। स्पॉन्ज फ़िल्टर बहुत क्लीन करता है इस एक्वेरियम को। और अभी मात्र एक घंटे ही भी हुए हैं आ, इसका रीसेटअप किए हुए, फिर भी पानी काफ़ी हद तक क्लियर हो चुका है। तो अब इसमें मैं और कौन सा Guppy ऐड करूं ये आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। बहुत सारे guppy फिशेस इसमें मैं ऐड करने की सोच रहा हूँ, पर चूँकि दस फीमेल है और पाँच मेल है तो I think खुद भी पॉपुलेशन क्रिएट हो जाएगा। तो देखते हैं, वेट करते हैं। तो ये है हमारी Guppy टैंक जो कि आपको दिख रही होगी और प्लांटेड एक्वेरियम में है। ये टैंक जो है ये काफ़ी पुराना टैंक है, इसलिए थोड़ा क्लियर नहीं दिखता है, बाकी लेकिन सब कुछ सही है। इसमें सोच रहा हूँ कि मैं एक फैंसी फाइटर फ़िश भी लाकर रखूँ। Guppy की अच्छी टैंकमेट्स होती है फाइटर फिशेस, लेकिन फाइटर फिशेस के साथ एक नुकसान ये है कि Guppy की जो छोटी छोटी फ्राई होगी आ, उसको वो ईट कर जाएगी। तो मैं क्या करूँ वही मैं सोच रहा हूँ। और इसमें देखिए Guppy की फ्राई के लिए मैं क्या क्या इसमें किया हूँ ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। इसके नीचे जो है देख सकते हैं ये जो पाइप मिलता है पानी वाला वो मैं यूज किया हूँ, पीछे भी है और इसमें भी है। इसमें छुप छुप के रहेगी तो बड़ी Guppy इसको खा नहीं पाएगी। ये टैंक बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है। प्लांट काफ़ी हद तक ग्रो होते हैं अच्छे ढंग से और पुराना प्लांट मैं काफ़ी हद तक छोड़ा हूँ, लेकिन न्यू प्लांट ऐड किया हूँ। अब इसका देखते हैं ग्रोथ क्या होता है, मतलब ये बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। ये सब मैं ट्रिमिंग किया हूँ आज और इसमें Guppy ऐड किया हूँ। अब ये Guppy खुद ब खुद बढ़ेगी और देखेंगे कितना Guppy इसमें आ पाता है। तो ये है टोटल सेटअप प्लांट का।
ये है मेरी एकमात्र प्लांटेड एक्वेरियम, एक है फिफ्टी रुपीज़ वाली प्लांटेड एक्वेरियम, अभी उस पर मैं दूसरे वीडियो में दिखाऊंगा आप सबको। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये आज Guppy के ऊपर था वीडियो। वीडियो पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। देखिए Guppy जब भी रखेंगे तो आप प्लांटेड एक्वेरियम में कोशिश करें रखने का, ठीक है। आ, उसमें ये होता है कि उसको नेचुरल ऑक्सीजन मिल जाता है और फूड भी काफ़ी हद तक मिल जाता है, छोटे छोटे स्नेल को भी मारकर खा जाती है। और आप पैलेट्स भी तो दे ही सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। माइक्रो पैलेट्स दीजिए या अगर ऑप्टिमम देते हैं तो उसको क्रश करके दीजिए। ब्लड वॉर्म्स वगैरह Guppy बहुत अच्छे ढंग से खा लेती है। और Guppy फिशेस की खास बात ये है, guppy फिशेस की खास बात ये है कि ये पालक साग, बॉयल्ड मटर, ये सब आसानी से खा लेती है। तो घरेलू फूड में भी इसको कोई दिक्कत नहीं होता है। इवन अगर आप नॉन वेज ईट करते हैं तो आप बॉयल एग भी दे सकते हैं Guppy फिशेस को, उससे काफ़ी प्रोटीन मिलता है Guppy को और फिर आपके टैंक में Guppy ही Guppy नज़र आएगी। तो ये ओवरऑल है। और इसकी tank mates तो मॉली भी होती है, पर मैं मॉली ऐड नहीं करूँगा, इसमें सिर्फ Guppy रहेगा। और भी Guppy अगर आएगा, मैं पिछले बार भी लाया था fancy Guppy, पर ज़्यादा दिन तक रही नहीं थी और उस टाइम ठंड भी था और इसमें हीटर में यूज़ नहीं किया था, पर अब सही है, अब नॉर्मल हो गया है। तो ये है आपका guppy फिशेस। चलिए जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे आप सब और इस वीडियो को लाइक कर लेंगे। Thank you so much.